नमस्कार फ्रेंड्स बीपी एस इकाडमी यूटूब चैनल में आप लोग का स्वागत है आज की वीडियों बात करने वाले हैं बेस्ट बुक और बिहार द्रोगा एसाई बिहार द्रोगा एसाई के लिए सबसे बेस्ट बुक कौन हो सकती है और मैं अपने बारें बताओ फ्रेंड तो अभी मेरे 8-10 लोगों का ग्रूप था जिसका अभी 2-3 लोगों का फाइनल सेलेक्शन हुआ और बहुत से ऐसे मेरे दोस्त हुएं और जिनका फाइनल मेरिट में जाकर किसी का नाम चड़ गया तो कोई मेंस में चड़ गे तो कहीं ने कहीं एक मेरे ग्रूप का सरकल है और उसी के अधार पे मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि कौन सी ऐसी सबसे बेश्ट बुक हो सकती है बिहार द्रोगा के लिए ऐसे यूटूबर नहीं ऐसे आपके भाई की तरह बात करूंगा तो विडियो में सुरू शरले कर लाश्ट तक जरूर बने रही है क्योंकि अभी से ही आपको पचीस सो पुष्टों के लिए तैयारी सुरू करनी होगी क्योंकि हो सकता है कि आपके पास आखरी मोका हो बिहार द्रोगा के लिए इसके बाद हो सकती है बिहार द्रोगा के बहुत बार वेकेंसी आ चुकी है तो हो सकता है कि इस बार से ज़्यादा फिर वेकेंसी ना दी जाए तो सबसे पहले देख लेते Iraq कि आखिर कहां से प्रश्ण इसमें पूछे जाते हैं तो इसमें जो प्रश्ण पूछे जाते हैं आपके history से जोग्राफी से पोलिटी से एकनॉमिक से science से क्रेट अफियर से बिहार अस्पेशल से और math से प्रश्ण पूछे जाते हैं यहाँ पे reasoning के प्रश्ट नहीं देखने को मिलते हैं यहाँ पे जो सबसे main role निभाता है वो सबसे main role निभाता है आपका history history में भी सबसे important होता है modern history modern history के अलावा आपको history में important हो जाता है प्राचीन भारत क्योंकि प्राचीन भारत जो है आपका बिहार से जुड़ा हुआ है जैसे बहुत धे काल बहुत धर्म हो गया आपका मौर समराज हो गया मगत से जुड़ा हुआ चीजे है तो यह सारी चीजे वहाँ पे important हो जाती है आपको ध्यान देना है भारत के भूगल पे पॉलेटी से प्रश्ण पूछे जाते हैं पॉलेटी आपका अच्छा रोल निभाता है एकनॉमिक्स से कभी-कभी बहुत जादा प्रश्ण पूछ लिए जाते हैं और कभी-कभी कम प्रश्ण पूछ जाते हैं बागी इसमें Economics का लेवल बहुत जादा टप नहीं होता है, इसलिए यहाँ पे जो लेवल होता है, बीपीएसी से डौन लेवल होता है, उसके साथ ही Science के बारे बात करें, तो Science यहाँ पे बहुत ही आहम रोल निभाता है, और बहुत ही अच्छे प्रशन पूछी जाते है साइन से, यहाँ पे क्रेंट अफियर बहुत इंपोर्टेंट है फ्रेंट, क्रेंट अफियर से देखा जाए, तो कम से कम 20-25, कम से कम मैं बताओ, तब 25-20 की विशन आराम से रहते हैं, 30-30 प्रशन तक रहता है क्रेंट अफिय से, उसके साथ थी, आपको यहाँ पे कुछ मैट्स भी देखने को मिलते हैं, तो यह तो कुछ होगी, जहां से प्रशन पूछे जाते हैं, इसके अलावा आपको 4-5 प्रशन है, वो बिहारस बेसल से देखे जाते हैं, तो चलिए फ्रेंट हम एके करके बुक के बारें बात क तो हिश्क्री के लिए जो सबसे इंपोडेंट बुक है, वो मेरे अनुसार से समान नेग्यान कराउन की यह बुक आती है, इसके लावा इसी टाइप का यह बुक आता है, लूसेंट भी और मैं उसको ही पहले फोलो करता था, लेकिन लूसेंट के साथ यह दिक्कत आ रहे थ और सब को पता है कि लूसेंट से प्रशनाते हैं, इसलिए यहां से अब एक्जाम को निकालना थोड़ा सा मुश्किल हो गया है, और लूसेंट में मुझे एक चीज और दिक्कत लग रहे थी, कि लूसेंट में है, वो चीजों को उतना डिवाइड मतलब नहीं किया गया है, और यह मलब एक कहाज है, तो कोचिंग वाला फील भी नहीं देता है, मैं पहले लूसेंट को ही पढ़ता था, आप देख भी सकते हैं, मैंने इसको बहुत अच्छे तरीके से पढ़ा है, तो आपको क्रॉन में क्या होगा, पहली नंबर कि आपको यहां पे उससे ज़्याद कि और स्विच किया हूँ, तो यह बुक आपके लिए इंपोर्टेंट हो जाएगा, इस बुक से आपको क्या करना है, हिश्ट्री करना है, जोग्राफी करना है, पॉलिटी करना है, इकनॉमिक्स करना है, उसके साथ ही आपको इन सारे चीज़ों के साथ, आपको हमेशा एक अब्जेक्टिव बुक को फॉलो करना है, आप सब्जेक्टिव करेंगे, उसके बाद उसी चैप्टर का आपको यहां से अब्जेक्टिव प्रैक्टिस करना है, सेम चीज़ आपको यहां पर मिल लागा, इससे क्या होगा, कि आपका सब्जेक्टिव और अब्जेक्टिव दोनों एक साथ किलियर होते चलेगा, जैसे मैं आपको बता दोता हूँ, मान लिजे, कि आपने यहां से पढ़ा, एक मिनिट, यहां से मान लिजे, आपने पढ़ा मराठो का उतकर्स, तो आप क्या करेंगे, यही सेम टॉपिक को, आज आपने यहां से सब्जेक्टि पढ़ा, इसके बाद आप इसका यहां से अब्जेक्टि पढ़ा कर लेंगे, इससे क्या होगा, कि आपने जो भी पढ़ा है, वो सारा आपका एक सत्थ किलियर हो जाएगा, और आप इससे भूलेंगे नहीं, नहीं, तो मैं बहुत से ऐसे इस बिजेंट को देखता हूँ, जो पढ़ बुक को फॉलो कर सकते हैं, पहला तो आपका स्पीडी का समान या दन है, यह बुक बहुत ही इंपोडेंट रोल लिभाता है, और बहुत से लोगों को लग रहा होगा कि यह बुक से बिहार SI में इसका कोई रोल नहीं है, तो स्पीडी वहां पे रोल लिभाता है, जहां पे लोगों का निगेटिव होता है, क्योंकि बहुत से ऐसे कॉमन से आपको परशने देखने को मिलेंगे, और 30-40 परशेंट बहुत कॉमन कॉमन परशन होते हैं, जिसमें आप्सन में लोग गलत कर देता है, तो यह जो परशन होते हैं, जो स्पीडी वाले, यह आपको तो यह बुक आपको लेना है, और एक से दो पिज आपको डेली बेसिस पर करना है, उसके साथ ही फ्रिंट महेश कमार बरनवाल की यह वाली बुक आती है, NCRT सार, आप चाहें, अगर NCRT सार से करके बिहार द्रोगा निकालना तो आराम से निकाला जा सकता है, हलाकि इसके स आपको और भी बुक फॉलो करना चाहें, लेकिन यह वाली बुक बहुत ही अच्छी है, NCRT पैटरन पे बेस्ट है, तो आप चाहें तो S.P.D. को फॉलो कर सकता है नहीं, तो आप NCRT सार को फॉलो कर सकते हैं, दोनों बुक बहुत ही अच्छी है, चाहें तो आप दोनों को follow कर सकते हैं, दो पेज आप इसका पढ़ लीज़ा और दो पेज इसका पढ़ लीज़ा, अराम से अभी से कभर किया जा सकता है, उसके साथ ही, क्रेंट अफेर के लिए ये वाली आप बुक पढ़ सकते हैं, SPD का आता है, इसके आप इस बुक को नीमी तोर पर पढ़ेंगे, मैं हमेशा बहुत से इस ब्रेंटों को देखता हूँ कि वह यह गलती करते हैं, कि आज यह बुक पढ़ा, चार चेप्टर यहां से पढ़ा, दो चेप्टर वहां से पढ़ा, दो चेप्टर यहां से पढ़ा, तो ऐसा नहीं करना एक crown आपको निश्य तोर पे अकेले crown आपको बिहार SI में सफलता देने के लिए काफी है तो जरूरी यह नहीं है कि आप 10 book से पढ़ें जरूरी यह है कि आप 10 एक ही book को 10 वर पढ़ें इसलिए कभी भी book के मामले में switch नहीं किजिए अगर आपको इसके अलावा कोई भी other book भी पसंद आता है तो आप उसको पढ़िए लेकिन उस book को ही cable पढ़ना है और बार बार नए market में जो book आता है उसके तरफ आपको switch नहीं करना है तो जो भी चीज़े मैंने बताई यह चीज़े तभी कारगर होगी जब आप इसको अपने जीवन में उतारेंगे और अपने जीवन में अध्यन मिलेंगे इसके साथ ही फ्रेंट आपको इन सारे book के साथ daily basis पे आपको test series लगाना है test series के लिए आप offline भी लगा सकते हैं online भी लगा सकते हैं अभी फिरेंट online के लिए मैं आपको एक नीचे link देता हूँ test book का वहाँ पे आप एक test pass buy करेंगे और almost जितने भी exam हैं चाहें आप बिहार द्रोगा का हो, बिहार SI का हो, BPAC का हो सारे का आप एक ही price में आप buy कर सकते हैं बहुत से test series आपको free में भी मिल जाएंगे तो नीचे मैं link देता हूँ, वहाँ से चले जाएए और आज मेरे YouTube चैनल पे 25 के subscriber हुए हैं तो किसी एक भाई बंदू को आप ही लोग में से मैं test gift भी करूँगा तो आप लोग नीचे comment करकर बताइएगा और मेरा code यूज़ किजेगा BPS code को यूज़ करने सहिया होगा कि मुझे कुछ cashback मिलेंगा और उसी cashback से मैं किसी भाई बंदू को test buy कर दूँगा तो इस code को apply करने से आपको 40 रुपया तो छूट मिलेगा ही और मुझे cashback भी मिलेगा और नीचे आपको link है जाएए वहाँ से free में test लगाएए और अगर आपको test पसंद आता है क्योंकि बहुत ही cheap price है जितना में आप इस video का recharge करवा के इस video को देख रहे हैं उससे कम में आप वहाँ पे सारे exam का test series एक साल के लिए buy कर सकते हैं तो बस आज का वीडियो कैसा लगा अभी से आपके पास समय फ्रेंड इस समय के जितना ज़्यादा आप इपयोग कर सकते हैं उपयोग किजे तो बस आज के इतना ही मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में टेक केर धन्यवाद